हेलो एवरीवन, आज की इस क्लास में समाजशास्त्र के पाश्चात्य विचारकों में Emile Durkheim, Max Weber, Talcott Parsons से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस देखने वाले हैं। क्लास स्टार्ट हो इससे पहले आप सभी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिए। अगर आप NET, JRF, PGT, GIC या फिर ASSISTANT PROFESSOR एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं Sociology से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहां से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स मिल जाएंगे, आप वहां से उन वीडियोस को देख सकते हैं। बस कुछ ही देर में क्लास स्टार्ट होने वाली है एंड इससे पहले भी दो और क्लासेस हो चुकी हैं, Emile Durkheim, Max Weber and Talcott Parsons की ये थर्ड क्लास है। इनका अब प्लेलिस्ट में फोल्डर बना दिया गया है। जितने भी चैनल से नए लोग जुड़ रहे हैं वे सभी प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लीजिए। अभी तक जितने भी टॉपिक्स कंप्लीट कराए गए हैं उन सभी के फोल्डर्स बना दिए गए हैं जो कि आपको चैनल के प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। तो चलिए यहाँ तक हो गया था, स्टार्ट करते हैं। प्रश्न है, किसने समाजशास्त्र की विषय वस्तु को सामाजिक स्वरूप शास्त्र, सामाजिक शरीर क्रिया विज्ञान एवं समान समाजशास्त्र में विभक्त किया है? विकल्प दिए गए हैं जिन्सबर्ग, दुर्खीम, सोरोकिन, मर्टन। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? इनमें से किसने समाजशास्त्र की विषय वस्तु को सामाजिक स्वरूप शास्त्र, सामाजिक शरीर क्रिया विज्ञान एवं समान समाजशास्त्र में विभक्त किया है? सही क्या हो जाएगा यहाँ पर? राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर दुर्खीम, एमाइल दुर्खीम होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, दुर्खीम यहाँ पर राइट आंसर है। अब दुर्खीम के कुछ इंपॉर्टेंट्स जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनके बारे में बात कर ली जाए तो सबसे पहले सर्वप्रमुख इनका है सामाजिक श्रम विभाजन का सिद्धांत। ठीक है, सामाजिक श्रम विभाजन का सिद्धांत किसने दिया है या सामाजिक श्रम विभाजन अवधारणा के जनक कौन है? तो दुर्खीम हो जाएंगे। सबसे पहले सामाजिक श्रम विभाजन इस अवधारणा को देने वाले या इसका प्रयोग करने वाले दुर्खीम ही हैं। अगर केवल श्रम विभाजन आता है तब वहाँ पर एडम स्मिथ होंगे, लेकिन अगर सामाजिक श्रम विभाजन पूछा जाता है या समाजशास्त्र में सबसे पहले श्रम विभाजन की बात होती है तब वहाँ पर दुर्खीम हो जाएंगे। फिर इसके बाद आता है सोशल फैक्ट का कॉन्सेप्ट, यानी कि सामाजिक तथ्य की अवधारणा, सामूहिक प्रतिनिधान या सामूहिक प्रतिनिधित्व की अवधारणा भी दुर्खीम की है।
आत्महत्या का जो सिद्धांत है वो भी इन्होंने ही दिया है दुर्खीम ने, जिसमें कि उन्होंने चार तरह की आत्महत्याओं की बात की है। आत्महत्या से भी संबंधित प्रश्न एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, टाइप्स दे दिए जाते हैं। ये पूछा जाता है कि कौन से टाइप्स की इन्होंने बात की है या किस आत्महत्या की बात नहीं की है। तो चार कौन कौन सी हैं? पहली तो है अहमवादी आत्महत्या, ठीक है, पहली कौन सी हो जाएगी? अहमवादी आत्महत्या हो जाएगी। सेकंड नंबर पर आती है परार्थवादी आत्महत्या, ठीक है, परार्थवादी आत्महत्या आती है। फिर थर्ड नंबर पर प्रतिमानहीनतावादी आत्महत्या हो जाएगी, प्रतिमानहीनतावादी आत्महत्या, एंड लास्ट में भाग्यवादी आत्महत्या हो जाएगी। ये चार प्रकार हो जाएंगे। फिर इसके अलावा इन्होंने धर्म की उत्पत्ति का सामाजिक सिद्धांत भी दिया था। दो तरह की एकता की बात की थी, यांत्रिक एकता और सावयवी एकता, इसकी भी बात इन्होंने की है। टोटेमवाद का जो कॉन्सेप्ट है वो भी इन्होंने ही दिया है। और मोस्ट इम्पॉर्टेंट इनका फील्ड वर्क कहाँ था, तो ऑस्ट्रेलिया की अरुंटा जनजाति पर इनका अध्ययन रहा है। तो ये जितनी भी आपको बातें बताई गई हैं इन सभी को ध्यान में रखिएगा, एग्जाम्स में इस तरीके से प्रश्न पूछे जाते हैं। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, एकात्मकता के आधार पर समाज का वर्गीकरण किसने किया है? Herbert Spencer, Henry Mann, Tönnies, Durkheim यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। सही क्या हो जाएगा? तो यहाँ पर राइट आंसर दुर्खीम हो जाएगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। एकात्मकता यानी कि एकता के आधार पर समाज का जो वर्गीकरण किया है वो दो प्रकार से दुर्खीम ने किया है। एक तो यांत्रिक एकता पर आधारित समाज है, ठीक है, जैसे कि जो हमें रूरल सोसाइटी में देखने को मिलता है, इसमें जो श्रम विभाजन होता है वो सरल होता है। दूसरा अगर हम प्रकार की बात करें समाज की तो वो सावयवी एकता पर आधारित है। तो यांत्रिक एकता पर आधारित समाज और दूसरा सावयवी एकता पर आधारित समाज। सावयवी एकता पर आधारित समाज में क्या होगा, जैसे कि शहरी समाज, नगरीय समाज इसके अंतर्गत आ जाएंगे। वहाँ पर जो श्रम विभाजन है उसका स्वरूप क्या है, जटिल है, ठीक है। तो यहाँ पर होगा डी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, पार्सन्स ने अपनी किस पुस्तक में सामाजिक संरचना के प्रमुख प्रारूपों का वर्णन किया है? ऑप्शंस दिए गए हैं, the division of labour in society, the social system, the rules of sociological methods, family civilization and interaction process. अपने किस पुस्तक में पार्सन्स ने सामाजिक संरचना के प्रारूपों का वर्णन किया है? यहाँ पर क्या हो जाएगा?
यहाँ पर कौन सी बुक हो जाएगी? द सोशल सिस्टम हो जाएगी। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अगर समा, समाजशास्त्र में पार्सन्स के योगदान की बात की जाए तो मुख्यतः इनके तीन योगदान रहे हैं, ठीक है, तीन योगदान रहे हैं। कौन कौन से? एक तो सोशल एक्शन का हो जाएगा, ठीक है, सोशल एक्शन, फिर सोशल सिस्टम है, एंड लास्ट में क्या हो जाएगी, जो इनकी फंक्शनल थियरी है। ये तीन इंपॉर्टेंट योगदान रहे हैं समाजशास्त्र में पार्सन्स के। नेक्स्ट है, दुर्खीम ने चार तरह की आत्महत्या का वर्णन किया है। इनमें से तीन है अहमवादी, परार्थवादी और आदर्शहीनता आत्महत्या। चौथा प्रकार बताना है। ऑप्शंस देख लेते हैं। विचलित आत्महत्या है, भाग्यवादी आत्महत्या, रोगजनित आत्महत्या और असामान्य आत्महत्या। अभी आपको बताया गया यहाँ पर क्या होगा, भाग्यवादी आत्महत्या होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। और दुर्खीम ने सुसाइड के बारे में क्या कहा था कि ये जो आत्महत्या है ये व्यक्ति की आ, कोई व्यक्तिगत क्रिया नहीं है, बल्कि यह एक सामाजिक क्रिया है, ठीक है। बल्कि आत्महत्या ये क्या है, सामाजिक क्रिया है। आत्महत्या को ये क्या कहते हैं, सोशल फैक्ट मानते हैं दुर्खीम, ठीक है। नेक्स्ट है, आ, आ, किसने अभिप्रेरणा के तीन स्वरूपों का वर्णन किया है? सौंदर्यात्मक अभिप्रेरणा, संज्ञानात्मक अभिप्रेरणा, मूल्यांकनात्मक अभिप्रेरणा। ऑप्शंस है C Mills, Parsons, Max Weber, G H Mead. यहाँ पर क्या हो जाएगा, अभिप्रेरणा के इन तीन स्वरूपों का वर्णन किसने किया है? क्या होगा यहाँ पर? यहाँ पर टालकट पारसंस हो जाएंगे। बी होगा यहाँ पर राइट आंसर। सामाजिक क्रिया के ये जो तत्व बताते हैं, तीन मुख्य तत्व बताते हैं पार्सन्स सामाजिक क्रिया के। एक तो एक्टर जो कि क्रिया कर रहा है, कर्ता। दूसरी है परिस्थिति, ठीक है, क्रिया को संपन्न करने का जो स्थान है उसको परिस्थिति बताते हैं, ये दूसरा हो जाएगा। और तीसरा अभिप्रेरणा है, ठीक है, क्रियाएं किन से प्रेरित होकर के की जाती हैं। तो ये जो तीन हैं यानी कि कर्ता, परिस्थिति और अभिप्रेरणा, ये तीन मुख्य तत्व हैं क्रिया के जो कि पार्सन्स ने बताए। और इसी अभिप्रेरणा के तीन प्रकार भी बता दिए इन्होंने, सौंदर्यात्मक अभिप्रेरणा, संज्ञानात्मक अभिप्रेरणा और मूल्यांकन मूल्यांकन अभिप्रेरणा, ठीक है। तो बी हो जाएगा यहाँ पर सही। प्रश्न है या किसका तर्क है कि समाज तथा व्यक्ति अलग अलग नहीं है अपितु दोनों एक ही हैं? ऑप्शंस है Karl Marx, Max Weber, Durkheim, Parsons. यहाँ पर सही क्या हो जाएगा? इनमें से यह किसका कहना है कि समाज तथा व्यक्ति अलग अलग नहीं है बल्कि दोनों एक ही हैं?
सही क्या हो जाएगा यहाँ पर? ऑप्शन डी हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन डी हो जाएगा, पार्सन्स हो जाएगा। पार्सन्स ने दुर्खीम एंड मैक्स वेबर की आलोचना की थी क्योंकि ये दोनों ही इस बहस पर लगे थे, मतलब कि दोनों सोसाइटी या व्यक्ति में से कौन महत्वपूर्ण है, ठीक है, तो दोनों का ही अलग-अलग कहना था। तो यहाँ पर पार्सन्स क्या कहते हैं, पार्सन्स कहते हैं कि समाज और व्यक्ति अलग-अलग नहीं हैं बल्कि दोनों ही एक हैं, ठीक है, व्यक्ति ही समाज का प्रतिबिंब प्रतिबिंब है, ठीक है, समाज व्यक्तियों का समूह है, ठीक है, जहाँ एक और जो व्यक्ति है वो समाज का प्रतिबिंब है और वहीं पर अगर समाज के निर्माण की बात की जाए तो जो समूहों सम, जो व्यक्तियों का संकलन है वही क्या कहलाता है, समाज कहलाता है, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। प्रश्न है, सामाजिक क्रिया के तीन आवश्यक तत्वों का उल्लेख निम्न में से किसने किया है? कर्ता, परिस्थिति, अभिप्रेरणा। ये सामाजिक क्रिया के तीन तत्व हैं, किसने बताएं? होम्स, कूले, डेविस, पार्सन्स यहाँ पर हैं। होम्स, कूले, डेविस, पार्सन्स। सही क्या हो जाएगा? टॉलकेट पार्सन्स हो जाएगा। अभी आपको बताया गया ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्रश्न है, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? आइए देखते हैं। एक से अधिक कर्ता मानक और मूल्यों के अनुसार परस्पर अंतरक्रिया करते हुए सामाजिक व्यवस्था को जन्म देते हैं। पार्सन्स ने अपना सिद्धांत वेबर व पेरेटो को अस्वीकार कर दिया। पार्सन्स ने विसंगति का वर्णन अपनी पुस्तक द सोशल सिस्टम में किया है। एंड लास्ट में है, सोरोकिन ने सामाजिक स्तरीकरण का निर्धारण गुण, व्यवहार, कुशलता एवं मलकियत के आधार पर किया है। तो इसमें से कौन सा कथन सही नहीं है ये बताना है। यहाँ पर right answer option A B C सही है, डी यहाँ पर हो जाएगा, ठीक है। ये सोरोकिन ने नहीं बल्कि पार्सन्स, ठीक है, यहाँ पर क्या होंगे, पार्सन्स होंगे। पार्सन्स ने सामाजिक स्तरीकरण का निर्धारण गुण, व्यवहार, कुशलता एवं मलिकियत के आधार पर किया है, ठीक है, तो डी होगा यहाँ पर सही, बाकी के सारे सही हैं। नेक्स्ट है, निम्न में से किसके स्तरीकरण के सिद्धांत को स्तरीकरण का शक्ति सिद्धांत कहा जाता है? विकल्प में है Bottomore, Andre Beteille, Max Weber, Parsons. इनमें से किसके स्तरीकरण के सिद्धांत को स्तरीकरण का शक्ति सिद्धांत कहा जाता है?
क्या होगा राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? मैक्स वेबर होगा। मैक्स वेबर ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मैक्स वेबर ने जहाँ पर एक और कार्ल मार्क्स सामाजिक स्तरीकरण का एक स्तरीय सिद्धांत देते हैं, वहीं पर इसके विपरीत मैक्स वेबर सोशल स्ट्रेटिफिकेशन का जो सिद्धांत देते हैं, सामाजिक स्तरीकरण का जो सिद्धांत देते हैं, वो त्रिस्तरीय है या त्रि त्रिआयामी है या बहुआयामी है। याद रखिएगा, त्रिस्तरीय, बहुआयामी या त्रिआयामी, इस तरीके से पूछा जाता है सामाजिक स्तरीकरण का सिद्धांत किसका है, तो मैक्स वेबर हो जाएंगे। ठीक है, मैक्स वेबर हो जाएंगे। और मैक्स वेबर के इनके इसी स्तरीकरण सिद्धांत को स्तरीकरण का शक्ति सिद्धांत भी कहा जाता है। ठीक है, शक्ति शक्ति सिद्धांत कहा जाता है। और इसमें तीन तरह की इन्होंने शक्तियों की बात की है। ठीक है, शक्ति की तीन श्रेणियां या शक्तियों के तीन प्रकार बताए हैं। आर्थिक शक्ति, ठीक है, आर्थिक शक्ति का निर्माण, आर्थिक शक्ति से वर्ग का निर्माण होता है, ये कहते हैं। राजनीतिक शक्ति जो कि स्टेटस ग्रुप को डेवलप्ड करती है, ठीक है, और सामाजिक शक्ति पार्टी का निर्माण करती है, ये इन्होंने वेबर ने बताया है। ठीक है, तो सी होगा यहाँ पर सही। अब देखिए यहाँ पर पुस्तक से संबंधित प्रश्न है, एसेस ऑन सोशियोलॉजिकल थियोरी, ये किसकी है? Durkheim, Parsons, Max Weber, Anthony Giddens यहाँ पर ऑप्शंस हैं। एसेस ऑन सोशियोलॉजिकल थ्योरी किसकी हो जाएगी ये पुस्तक? पार्सन्स की हो जाएगी, टालकट पारसंस की ये पुस्तक है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, समाजीकरण के लिए तनाव प्रबंधन को आवश्यक तत्व किसने बताया? अब देखिए सोशलाइजेशन की बात होती है तो इस टॉपिक को कंप्लीट कराया भी जा चुका है। समाजीकरण क्या है? एक सीखने की प्रक्रिया है। चूंकि ये सीखने की प्रक्रिया है तो ये व्यक्ति के जीवन भर चलती रहती है। मुख्य अवस्था की बात आती है कि समाजीकरण की जो मुख्य अवस्था है वो कौन सी है, तो बाल्यावस्था से किशोरावस्था समाजीकरण की मुख्य अवस्था मानी जाती है। और व्यक्ति जिस समाज का सदस्य होता है उसी समाज के जो मानक मूल्य मानदंड होते हैं उनको आत्मसात करने की प्रक्रिया समाजीकरण कहलाती है। इन सभी बातों को आपको ध्यान में रखना है। और सबसे पहले समाजीकरण की सर्वप्रथम बात किसने की, इस तरीके से पूछा जाए तो जॉर्ज हर्बर्ट मीड हो जाएंगे। जॉर्ज हर्बर्ट मीड ने सबसे पहले समाजीकरण की बात की थी या इस कॉन्सेप्ट का सबसे पहले इन्होंने यूज़ किया था। तो यहाँ पर समाजीकरण के लिए तनाव प्रबंधन को आवश्यक तत्व किसने माना है, तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा टॉलकट पार्सन्स, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, निम्न में से किसने वेबर के त्रिस्तरीय मॉडल का प्रयोग किया? अब वेबर ने जो त्रिस्तरीय मॉडल दिया था सामाजिक स्तरीकरण का, उसका प्रयोग इनमें से किसने किया है? Sorokin, Max Muller, Andre Beteille, Parsons. ये आपके नेट के एग्जाम एंड पीजीटी के एग्जाम में इस तरीके से कई बार प्रश्न पूछा जा चुका है।
ठीक, तो यहाँ पर क्या होगा? आंद्रे बेते होगा। आंद्रे बेते ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। वेबर के त्रिस्तरीय मॉडल का प्रयोग आंद्रे बेते ने किया था भारतीय समाज के अध्ययन के लिए। ठीक है, भारतीय समाज के अध्ययन के लिए किया था। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है किसके द्वारा वर्गों का विभाजन किया गया है? संपत्ति युक्त उच्च वर्ग, संपत्ति विहीन श्वेतवसन वर्ग। ऑप्शंस में है Karl Marx, Max Weber, Parsons, Durkheim. वर्गों का जो विभाजन है वह संपत्ति युक्त उच्च वर्ग और संपत्ति विहीन श्वेत वसन वर्ग में किसने किया है? सही क्या होगा यहाँ पर? मैक्स वेबर होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। समाज में चार तरह के वर्गों की बात की है वेबर ने कि समाज में चार प्रकार के वर्ग पाए जाते हैं। एक तो संपत्ति युक्त उच्च वर्ग है, दूसरा संपत्ति विहीन श्वेत वसन वर्ग है, तीसरा है पतित बुर्जुआ वर्ग और चौथा है नीले वस्त्र श्रमिक। ठीक है, तीसरा क्या हो जाएगा? पतित बुर्जुआ वर्ग, चौथा नीले वस्त्र श्रमिक हो जाएंगे। ये चार तरह के वर्गों की बात किसने की है? मैक्स वेबर ने की है। नेक्स्ट है, किसके अनुसार वर्गों का संबंध संघर्ष पर आधारित है? Karl Pearson, Max Weber, Durkheim, Parsons options हैं। वर्गों का संबंध संघर्ष पर आधारित है, यह किसका तर्क है? तो यहाँ पर भी क्या होगा? मैक्स वेबर होगा। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, व्याख्यात्मक समाजशास्त्र अवधारणा के जनक हैं मैक्स वेबर, मर्टन, दुर्खीम या फिर इनमें से कोई नहीं। व्याख्यात्मक समाजशास्त्र ये अवधारणा किसकी है? क्या हो जाएगा यहाँ पर? व्याख्यात्मक समाजशास्त्र के जनक कौन है? यह अवधारणा किसकी है? मैक्स वेबर। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मैक्स वेबर इसके जनक इस अवधारणा के। व्याख्यात्मक समाजशास्त्र में होता क्या है कि जिस तरह से प्राकृतिक विज्ञानों में अध्ययन किया जाता है, ठीक उसी तरीके से समाजशास्त्र में भी कार्य कारण संबंधों की दृष्टि से अध्ययन किया जाता है। ठीक है, ये कॉन्सेप्ट किसका हो जाएगा? इनका हो जाएगा व्याख्यात्मक बोध। यानी कि ये जो कॉन्सेप्ट है किस पुस्तक में दिया है, तो पुस्तक का नाम क्या है? Theory of social and economic organisation. Theory of theory of social and economic organisation, इस पुस्तक में इन्होंने ये कॉन्सेप्ट अपना दिया है। नेक्स्ट है, किसका कहना है कि परिवार व कारखाना है जहां व्यक्तित्व का उत्पादन होता है? Cooley, Malinowski, Max Weber, Parsons. Cooley, Malinowski, Max Weber, Parsons यहाँ पर ऑप्शंस हैं। परिवार वह कारखाना है जहां व्यक्तित्व का उत्पादन होता है।
राइट आंसर यहाँ पर टॉलकट पारसन्स होगा, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, किसके अनुसार सामाजिक संरचना परस्पर संबंधित संस्थाओं, एजेंसियों और सामाजिक प्रतिमानों तथा साथ ही समूह में प्रत्येक सदस्य द्वारा ग्रहण किए गए पद तथा कार्यों की विशिष्ट क्रमबद्धता है? ऑप्शन है Levi Strauss, Parsons, Radcliffe Brown, Sorokin. सामाजिक संरचना परस्पर संबंधित संस्थाओं, एजेंसियों और सामाजिक प्रतिमानों तथा साथ ही समूह में प्रत्येक सदस्य द्वारा ग्रहण किए गए पद और कार्य कार्यों की विशिष्ट क्रमबद्धता को सामाजिक सामाजिक संरचना कहते हैं, सोशल स्ट्रक्चर कहते हैं। इस तरीके से सोशल स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर को किसने डिफाइन किया है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? टॉलकट पारसन्स हो जाएगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर होगा। ठीक है, बी यहाँ पर राइट होगा। अब बात आती है सोशल स्ट्रक्चर की, सामाजिक संरचना की। तो इसका सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? हर्बर्ट स्पेंसर ने किया था। हर्बर्ट स्पेंसर ने किया था और सोशल स्ट्रक्चर की तुलना इन्होंने मानवीय शरीर से किया था, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने सामाजिक व्यवस्था से संबंधित संस्थाओं का वर्गीकरण किया है? अब ध्यान रखिएगा, सामाजिक व्यवस्था से संबंधित संस्थाओं का जो क्लासिफिकेशन है वो पूछा जा रहा है, इनमें से किसने किया है? Max Weber, Derrida, Parsons, Auguste Comte यहाँ पर ऑप्शंस हैं। क्या हो जाएगा? सामाजिक व्यवस्था से संबंधित संस्थाओं का जो वर्गीकरण है वो किसका है? सही क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा यहाँ पर? Max Weber, Derrida, Parsons, Auguste Comte options हैं। तो यहाँ पर टॉलकट पारसन्स हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। ठीक है, सामाजिक व्यवस्था, सांस्कृतिक व्यवस्था और व्यक्तित्व व्यवस्था की इन्होंने बात की है। सामाजिक व्यवस्था, सांस्कृतिक और व्यक्तित्व व्यवस्था की इन्होंने बात की है पार्सन्स ने। नेक्स्ट है, समाजों का चार प्रकार से वर्गीकरण किसने किया है? सरल समाज, बहुखंडीय सरल समाज, साधारण मिश्रित बहुखंडीय समाज और दोहरे मिश्रित बहुखंडीय समाज हैं। ऑप्शन है दुर्खीम, स्पेंसर, मॉर्गन, लीप्ले। क्या हो जाएगा? समाजों का चार प्रकार से जो वर्गीकरण है इनमें से किसने किया है? राइट आंसर दुर्खीम है, एमाइल दुर्खीम, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न कथनों में से कौन सा सही नहीं है, यानी कि गलत कथन बताना है। आइए देखते हैं। दुर्खीम के अनुसार समाज वास्तविक देवता है। दुर्खीम ने ऑस्ट्रेलिया की अरुंडा जनजाति पर अध्ययन किया है। नौकरशाही का सर्वप्रथम वर्णन मैक्स वेबर ने किया है। द सिटी मैक्स वेबर के द्वारा रचित पुस्तकों में से एक है। अब सही नहीं है ये बताना है, तो कौन सा विकल्प हो जाएगा?
दुर्खीम अपने अध्ययन का केंद्रीय बिंदु समाज को मानते हैं। व्यक्ति और समाज में महत्वपूर्ण दुर्खीम समाज को मानते हैं। और ऑस्ट्रेलिया की अरुंटा जनजाति पर जब दुर्खीम ने अध्ययन किया था तो टोटेमवाद को धर्म का प्रारंभिक स्वरूप इन्होंने बताया था। और बात आती है कि सबसे पहले नौकरशाही की अवधारणा का प्रयोग जो है वो वेबर ने किया है, ये गलत हो जाएगा। यहाँ पर हो जाएगा सी, ठीक है, सी हो जाएगा। और किसने इस कॉन्सेप्ट का सबसे पहले यूज़ किया है तो नाम है इनका डी गोर्ने, ठीक है, डी गोर्ने नाम है इनका, इन्होंने किया है। डी गोर्ने ने सबसे पहले नौकरशाही इस कॉन्सेप्ट का यूज़ किया है। बाकी के सारे सही हैं। नेक्स्ट है, निम्न युग्मों में से कौन सा गलत है? The methodology of social science Max Weber, economy and society Max Weber, the poverty of philosophy Spencer, economy and society Parsons. चलिए बताइए इसमें से कौन सा गलत है। एंड Sociology की जो इंपॉर्टेंट बुक्स है उस पर पहले ही क्लासेस ली जा चुकी हैं एंड समय समय पर आपको क्लासेस में बताया भी जाता रहा है इंपॉर्टेंट जो बुक्स रही हैं थिंकर्स की। इसमें से ऐसी कोई भी एक बुक नहीं है जिसके बारे में पहले बात ना की गई हो आपसे। बताइए यहाँ पर कौन सा गलत है? द पॉवर्टी ऑफ फिलोसफी हो जाएगा, ठीक है, द पॉवर्टी ऑफ फिलोसफी हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। ये बुक स्पेंसर की नहीं है बल्कि कार्ल मार्क्स की है, ठीक है, कार्ल मार्क्स होगा यहाँ पर राइट। नेक्स्ट है, मैक्स वेबर ने व्याख्यात्मक बोध अवधारणा का प्रतिपादन किस पुस्तक में किया? आइए देखते हैं बुक्स कौन कौन सी हैं। The social system, the theory of social and economic organisation, the methodology of social science, system of sociology है। बताइए इनमें से कौन सी बुक है जिसमें मैक्स वेबर ने व्याख्यात्मक बोध इस अवधारणा को दिया है? क्या हो जाएगा यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी, ठीक है, ऑप्शन बी है यहाँ पर the theory of social and economic organisation. The theory of social and economic organisation है। मैक्स वेबर ने समाजशास्त्र की जो आ, अध्ययन बिंदु है वो व्यक्ति या उसकी जो सामाजिक क्रिया है इसे बताया है। और इस सामाजिक क्रिया के अध्ययन के लिए इन्होंने दो पद्धतियों की बात की थी कि इन दो पद्धतियों के माध्यम से हम सामाजिक क्रियाओं का अध्ययन कर सकते हैं। दो पद्धतियां कौन-कौन सी हैं? एक तो व्याख्यात्मक बोध है, ठीक है, व्याख्यात्मक बोध या जिसे हम वेस्टर्न मेथड बोलते हैं, और दूसरा है आइडियल टाइप, आदर्श प्रारूप। ये दो पद्धतियों की बात की थी मैक्स वेबर ने और अपनी इसी पुस्तक में इन्होंने ये कॉन्सेप्ट भी दिया है। इसके अलावा न केवल ये कॉन्सेप्ट की बात इस पुस्तक में की है बल्कि सोशल एक्शन यानी कि सामाजिक क्रिया की बात भी इस अपनी इन्हों अपनी इसी पुस्तक में वेबर ने की है। चलिए आगे देखते हैं। प्रश्न है, सामाजिक संबंधों में जब कोई व्यक्ति ऐसी स्थिति में हो कि दूसरे के प्रतिरोध करने पर भी अपनी इच्छाओं की पूर्ति कर पाए तो वह शक्ति कहलाती है। इस तरीके से आ, शक्ति को इनमें से किसने परिभाषित किया है? मैक्स वेबर, पार्सन्स, दुर्खीम, सोसरे यहाँ पर ऑप्शंस हैं। सही क्या हो जाएगा? सही यहाँ पर क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर मैक्स वेबर हो जाएगा। शक्ति एवं सत्ता की बात वेबर ने की है, शक्ति एवं सत्ता की जो बात है वो वेबर ने की है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए हो जाएगा राइट आंसर। ठीक है, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। और इन्होंने तीन प्रकार की शक्तियों की बात भी की थी, और कौन कौन सी है वो? करिश्माई है, ठीक है, करिश्माई शक्ति या सत्ता, दूसरी परंपरागत शक्ति या सत्ता, और तीसरी कानूनी या तार्किक शक्ति या सत्ता। ये तीन प्रकार आपको शक्तियों के याद होने चाहिए, किसने बताए हैं और कौन कौन से हैं। नेक्स्ट है, किसका कहना है कि सामाजिक तथ्य कार्य करने, सोचने या अनुभव करने का वह तरीका है जो किसी भी समाज में लगभग सामान्य रूप से पाया जाता है? स्पेंसर, दुर्खीम, मैक्स वेबर या फिर इनमें से कोई नहीं। क्या होगा यहाँ पर? एमाइल दुर्खीम होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, किसका तर्क है कि व्यक्ति सामाजिक क्रिया करने के लिए स्वतंत्र नहीं है बल्कि क्रिया मूल्यों द्वारा निर्धारित होती है? व्यक्ति सामाजिक क्रिया करने के लिए स्वतंत्र नहीं है बल्कि वो व्यक्ति की जो क्रियाएं हैं वे समाज के मूल्यों द्वारा निर्धारित होती हैं। ऑप्शंस देख लेते हैं, Blumer, Parsons, Radha Kamal Mukherjee, George Herbert Mead. क्या होगा यहाँ पर? टॉलकट पारसंस होगा। ठीक है, टॉलकट पारसंस होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने एजीआईएल मॉडल का प्रतिपादन किया है? Karl Marx, Max Weber, Parsons, Merton. कई बार नेट के पेपर में पूछा गया है, पार्सन्स होगा, सी यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, निम्न में से सामाजिक क्रियाओं का वर्गीकरण किसने किया? नैमित्तिक क्रिया, अभिव्यंजनात्मक क्रिया और नैतिक क्रिया। मैक्स वेबर, Cooley, Parsons, Mead यहाँ पर ऑप्शंस हैं। सही क्या होगा? राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? पार्सन्स हो जाएगा। ठीक है, पार्सन्स ऑप्शन सी यहाँ पर राइट होगा। नेक्स्ट है, एजुकेशन एंड Sociology, ये किसकी पुस्तक है? Education and sociology, Durkheim, Max Weber, Parsons, Merton. Education and sociology किसकी हो जाएगी ये पुस्तक?
दुर्खीम की, एमाइल दुर्खीम की है, ए यहाँ पर राइट होगा। प्रश्न है, सामाजिक क्रिया से तात्पर्य व्यक्ति की ऐसी चेतन क्रियाओं से है जिसका व्यक्ति के लिए कोई अर्थ होता है और साथ ही उन क्रियाओं के केंद्र में कोई ना कोई व्यक्ति शामिल होता है। अब यह किससे संबंधित है? Parsons, Max Weber, Mead, Blumer यहाँ पर ऑप्शंस हैं। सामाजिक क्रिया से मतलब व्यक्ति की ऐसी चेतन क्रियाओं से है जिसका व्यक्ति के लिए कोई अर्थ होता है और साथ ही उन क्रियाओं के केंद्र में कोई अन्य व्यक्ति शामिल होता है, किसी अन्य व्यक्ति की उपस्थिति होती है। यहाँ पर ये सही क्या होगा? इस तरीके से सामाजिक क्रिया को किसने परिभाषित किया है? मैक्स वेबर ने। मैक्स वेबर ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। एंड लास्ट क्वेश्चन है, जनरल इकोनॉमिक हिस्ट्री किसकी है ये? किसकी है ये पुस्तक? राइट आंसर मैक्स वेबर है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट होगा। तो आज की क्लास में बस इतना ही। आई होप ये आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.